Hello friends, welcome to our YouTube channel E Bole To English. तो गाइज आज हम लोग बात करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट One Word Substitution के बारे में, जो कि आपके Air Force और नेवी exam के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। और गाइज आप हमें टेलीग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर हम आपके लिए बहुत सारे क्विज लाते रहते हैं, तो आप लोग अपना वहाँ पर पोल में जो राइट ऑप्शन है वो देकर बताइएगा। और यहाँ पर मैंने जो इसकी लिंक है टेलीग्राम चैनल की वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, तो आप लोग वहाँ से जाकर वहाँ पर हमें आप फॉलो कर सकते हैं। चलिए गाइस हमारा फर्स्ट OWS दे रखा है one who walks in sleep, यानी एक ऐसा व्यक्ति जो नींद में चलता है गाइस, उसे हम लोग क्या बोलते हैं। और गाइस ये मोस्ट रिपीटेड हैं, आपके exam में बहुत बार पूछे जा चुके हैं, कहीं एसएससी में पूछे गए हैं तो कहीं कहीं पर पूछे गए हैं, लेकिन आपके Air Force exam के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो अगर इसमें राइट ऑप्शन की बात करें तो हमारा बी नंबर ऑप्शन आपको दिख रहा होगा सोमनाबुलिस्ट। सोमनाबुलिस्ट का मीन्स होता है गाइस जो नींद में चलने वाला होता है उसे हम बोलते हैं सोमनाबुलिस्ट। और ड्रीमर तो आप लोग जानते होंगे। न्यूमैटिक, न्यूमैटिक का मीन्स होता है यहाँ पर नपुंसक। और अगर बात करें डी नंबर ऑप्शन की, इग्नोरेंट, इग्नोरेंट का मीन्स होता है जो अनजान होता है गाइस, उसे हम लोग बोलते हैं इग्नोरेंट। तो इसमें हमारा बी नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा, सोमनाबुलिस्ट। चलिए गाइस नेक्स्ट दे रखा है an instrument for measuring the force of the wind. Guys ये आपके फिजिक्स के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके फिजिक्स में आ सकता है। यानी एक ऐसा यंत्र जो हवा के दबाव को या फिर हवा के बल को नापता है गाइस, उसे हम लोग क्या बोलते हैं। तो यहाँ पर अगर राइट ऑप्शन की बात करें तो हमारा डी नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा, एनीमोमीटर। एनीमोमीटर क्या होता है, जो हवा के दबाव को या फिर हवा के फोर्स को नापता है गाइस, उसे हम लोग बोलते हैं एनीमोमीटर। तो यही हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा। और टेलीस्कोप आप लोग जानते होंगे जो दूरबीन होती है। और गाइस बी नंबर माइक्रोमीटर भी आपको पता होगा। और यहाँ पर बात करें मैनोमीटर, इससे आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। मैनोमीटर जो होता है वो दबाव नापने का यंत्र होता है, ना कि हवा के दबाव को नापने का यंत्र होता है। तो आप लोग याद रखिएगा हमारा यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा एनीमोमीटर। और अगर बात करता दबाव नापने की सिर्फ, तो वो हमारा होता है मैनोमीटर। तो चलिए गाइस नेक्स्ट हमारा दे रखा है प्रोहिबिटेड बाय लॉ और ट्रीटी फ्रॉम बीइंग इंपोर्टेड, आप लोग यहाँ पर राइट कर दीजिएगा, और एक्सपोर्टेड, यानी आयात या निर्यात पर जो कानून के द्वारा रोक लगी होती है गाइस उसे हम लोग क्या बोलते हैं, यानी जो मनाही होती है किसी चीज़ के आयात और निर्यात में, उसे गाइस हम लोग क्या बोलते हैं। तो अगर इसमें राइट ऑप्शन की बात करें हमारा फर्स्ट नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा कॉन्ट्राबैंड। कॉन्ट्राबैंड का मीन्स क्या होता है, जो चीज़ वर्जित होती है गाइज उसे हम लोग बोलते हैं कॉन्ट्राबैंड। और बी नंबर आप लोग जानते होंगे स्मगल्ड, आपने बहुत बार पिक्चरों में सुना होगा स्मगलर। तो स्मगलर क्या करते हैं, स्मगल्ड करते हैं, यानी तस्करी करते हैं। और अगर इसमें बात करें सी नंबर ऑप्शन की, काउंटरफीट, काउंटरफीट का मीन्स होता है नकली। और जो यहाँ पर आपको डी नंबर ऑप्शन दिख रहा होगा फोर्ज्ड, फोर्ज्ड का मतलब होता है जो चीज़ जाली होती है या फिर कह सकते हैं जो नकली होती है गाइस, उसे ही हम लोग बोलते हैं फोर्ज्ड। तो इसमें हमारा ए नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा। चलिए गाइस नेक्स्ट दे रखा है OWS, intentional destruction of racial groups, यानी रेशियल ग्रुप्स का मतलब होता है जो नस्ली समूह का जो हत्या होती है गाइस, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, डिस्ट्रक्शन। यहाँ पर आपको एक यहाँ पर वर्ड दिख रहा होगा डिस्ट्रक्शन, ये हमारा इंस्ट्रक्शन का एंटोनियम है। इंस्ट्रक्शन मतलब क्या होता है, निर्माण करना, और डिस्ट्रक्शन की बात करें तो यानी उस चीज़ को समाप्त करना, यानी जो नस्ली समूह होता है उसको उसकी हत्या करना गाइस, उसे हम लोग क्या बोलेंगे। तो यहाँ पर आपको साइड रूट वाले वर्ड दिख रहे होंगे। साइड का मीन्स हमारा कहीं ना कहीं हत्या से होता है। तो यहाँ पर जितने भी वर्ड हैं वो सभी कहीं ना कहीं हत्या से रिलेटेड हैं। और बात करें इसमें राइट ऑप्शन की, तो हमारा जो आपको बी नंबर ऑप्शन, ऑप्शन दिख रहा होगा जीनोसाइड। जीनोसाइड हमारा राइट ऑप्शन है, जिसका मीन्स होता है जातिवध, यानी जो नस्ली समूह, यानी जो जाति, एक ही जाति के लोगों की हत्या करी जाती है, जातिवध होता है गाइस, उसे हम लोग बोलते हैं जीनोसाइड। और बात करें यहाँ पर हमारा फर्स्ट वर्ड दे रखा है ए नंबर पर रेजिसाइड। रेजिसाइड का मीन्स आप लोग जानते होंगे, रेजी यानी जो राजा की हत्या होती है गाइस, उसे हम लोग बोलते हैं राज हत्या। और जो सी नंबर ऑप्शन दिख रहा होगा होमिसाइड, यहाँ पर आप लोग राइट कर लीजिएगा, होमिसाइड है यहाँ पर, डी ई हो जाएगा। तो होमिसाइड का मीन्स होता है नर हत्या, या फिर कह सकते हैं मानव की हत्या गाइस, उसे हम लोग बोलते हैं होमिसाइड। और जीनोसाइड का बात करें तो वो होता है जातिवध, यानी कह सकते हैं जो नरसंहार होता है गाइस, उसे हम लोग बोलते हैं जीनोसाइड। और अगर इसमें बात करें डी नंबर ऑप्शन की, फ्रेट्रीसाइड। फ्रेट्रीसाइड का मीन्स होता है जो ब्रदर की हत्या होती है गाइस, उसे हम लोग बोलते हैं फ्रेट्रीसाइड। तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ पर हमारा बी नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा, जीनोसाइड। चलिए नेक्स्ट दे रखा है अ पर्सन इन व्हीकल और ऑन हॉर्सबैक एस्कॉर्टिंग अनादर व्हीकल, यानी एक व्हीकल में या फिर घोड़े की पीठ में जो व्यक्ति बैठा होता है और वो दूसरे व्हीकल की देखभाल करता है या फिर उसकी रक्षा करता है गाइस, उसे हम लोग क्या बोलते हैं। तो अगर इसमें राइट ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पर आपको सी नंबर ऑप्शन दिख रहा होगा आउटराइडर। आउटराइडर का मीन्स यही होता है जो क्या होता है पुलिस का आदमी। और आपने देखा भी होगा बहुत बार यदि कोई प्रेसिडेंट या फिर प्राइम मिनिस्टर जा रहा है तो उसके चारों तरफ या तो घोड़े में बैठे लोग होते हैं या फिर चारों तरफ, अ, बाइक से या फिर व्हीकल से चारों तरफ उसकी गाड़ियाँ चलती हैं, जो क्या करती हैं उसको प्रोटेक्ट करती हैं। तो गाइस उसे हम लोग बोलते हैं, उन व्यक्ति को बोलते हैं आउटराइडर। आउटराइडर का मीन्स होता है जो पुलिस का आदमी होता है गाइस, उसे हम लोग बोलते हैं आउटराइडर। और यहाँ पर आपको बी वर्ड दिख रहा होगा एस्कॉर्ट। तो गाइस एस्कॉर्ट का बी, एस्कॉर्ट का जो मीनिंग है वो कहीं ना कहीं से बिल्कुल मैच करता है, तो ये भी हमारा राइट ऑप्शन है। बट यहाँ पर आपकी जो, आ, सी नंबर ऑप्शन है वो ज़्यादा बेटर होगा। तो आप लोग को जब सी नंबर ऑप्शन आउटराइडर ना मिले तब आप एस्कॉर्ट लगा सकते हैं, लेकिन अगर मिल रहा है तो आप लोग आउटराइडर लगाइएगा। और यहाँ पर आपको एक वर्ड दिख रहा होगा नेविगेटर। नेविगेटर का मीन्स आप लोगों ने सुना होगा नेविगेशन से, और नेविगेशन किस में होता है, नावों में होता है। और गाइज ये करता है, क्या करता है, नावों की आ, क्या कह सक-, कह सकते हैं पोजीशन का पता लगाने में यूज़ होता है। तो नेविगेटर मीन्स कहीं ना कहीं नाविक से होगा। और बात करें यहाँ पर डी नंबर सिक्योरिटी आप लोग जानते होंगे, तो यहाँ पर हमारा सी नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा। चलिए सिक्स नंबर क्वेश्चन दे रखा है नॉट अलाउइंग द पासेस, यहाँ पर आप लोग राइट कर लीजिएगा, पासेस होगा ऑफ लाइट, यानी जो लाइट को आर पार ना जाने देगा तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं। और आपको पता होगा ये भी मोस्ट रिपीटेड है, ज़्यादातर जितने भी आपके वन वर्ड आ रहे हैं तो आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए गाइस इसमें अगर राइट ऑप्शन की बात करें तो ओपैक हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा, यानी बी नंबर ऑप्शन। चलिए गाइस नेक्स्ट दे रखा है science regarding principle of classification.
यानी अकॉर्डिंग टू साइंस के रिगार्डिंग कौन सा प्रिंसिपल है जो क्लासिफिकेशन के बारे में बताता है, यानी जो वर्गीकरण के बारे में बताता है वो कौन सा वर्ड होगा यहाँ पर गाइस। तो अगर इसमें राइट ऑप्शन की बात करें तो आपको बी नंबर ऑप्शन दिख रहा होगा टैक्सोनॉमी। टैक्सोनॉमी का मीन्स क्या होता है, जो वर्गीकरण होता है गाइस उसे हम लोग बोलते हैं टैक्सोनॉमी। तो कुछ लोग यहाँ पर सोच, आ, सोच रहे होंगे क्लासिकोलॉजी, तो गाइस क्लासिकोलॉजी ऑप्शन राइट नहीं होगा। हमारा जो टैक्सोनॉमी है ये होता है हमारा क्लासिफिकेशन के बारे में बताता है, यानी वर्गीकरण के बारे में। और टैक्सीडर्मी, टैक्सीडर्मी कहीं ना कहीं ये हमारे स्किन से रिलेटेड है, यानी जो चर्मपूर्ण होता है गाइस उसे हम लोग बोलते हैं टैक्सीडर्मी। और इसमें अगर राइट ऑप्शन की बात करें तो टैक्सोनॉमी हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है साइंस ऑफ हेरिडिटी। हेरिडिटी का मीन्स होता है आनुवांशिक, यानी आनुवांशिकता का जो विज्ञान होता है गाइस उसे हम लोग क्या बोलते हैं। तो अगर इसमें राइट ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पर आपको एक वर्ड दिख रहा होगा जेनेटिक्स। तो गाइस हमारा ये जो जेनेटिक्स वर्ड है गाइस यही हमारा राइट ऑप्शन है। जेनेटिक्स का मीन्स होता है जो आनुवंशिक, आनुवांशिकी होती है गाइस, उसके बारे में जो विज्ञान होता है गाइस उसे हम लोग बोलते हैं जेनेटिक्स। तो यहाँ पर कुछ लोग होंगे जो क्या कर देंगे, ए नंबर ऑप्शन लगा देंगे क्योंकि मैच कर रहा है हेरिडिटी से, तो यहाँ पर हेरिडिटरी लगा देंगे, लेकिन ये आपका ऑप्शन गलत हो जाएगा। यहाँ पर हमारा जो बी नंबर ऑप्शन है जेनेटिक्स, यानी इसी का मीन्स होता है आनुवांशिकी, तो यही हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा। और अगर थर्ड नंबर ऑप्शन की बात करें जेनेसिस, जेनेसिस का मीन्स होता है उत्पत्ति। और अगर डी नंबर ऑप्शन की बात करें इनहेरिटेंस, यहाँ पर यानी आपने सुना होगा हेरिटेज, तो ये इनहेरिटेंस वहीं से है यानी विरासत, तो इसमें हमारा बी नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा जेनेटिक्स। चलिए नेक्स्ट OWS दे रखा है अकरिंग एट नाइट, यानी जो रात, रात में घटित होता है, यानी जो रात में होने वाला होता है गाइज, ये आपके Air Force exam में आ चुका है, ये रिपीटेड है आपका क्वेश्चन, तो ये आपको क्वेश्चन बिल्कुल ही ध्यान रखना चाहिए क्योंकि आपके Air Force exam में पूछा जा चुका है। तो अगर इसमें राइट ऑप्शन की बात करें तो आपको सी नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा, यानी नॉक्टर्नल। नॉक्टर्नल का मीन्स क्या होता है, जो रात, रात का होता है गाइज उसे हम लोग बोलते हैं नॉक्टर्नल, तो यही आपका राइट ऑप्शन है और आपके Air Force exam में ये वर्ड आ चुका है। और डार्क का मीन्स आप लोग पता ही होगा आपको, और नाइटली का मीन्स भी आप लोग कहीं ना कहीं जानते होंगे, यानी ये भी रात से रिलेटेड होता है। लेकिन अगर राइट ऑप्शन की बात करें तो हमारा डी नंबर ऑप्शन ही राइट होगा, नॉक्टर्नल। चलिए नेक्स्ट OWS दे रखा है determine the nature of the disease, यानी बीमारी का जो बीमारी की जो जड़ होती है उसके बारे में पता लगाना होता है, यानी जो रोग के बारे में या फिर बीमारी के बारे में उसको जानना कि वो क्या है, तो गाइस उसे हम लोग क्या बोलते हैं, तो इन्वेस्टिगेट। तो ये राइट ऑप्शन तो हमारा होगा नहीं, इन्वेस्टिगेट का मतलब होता है छानबीन करना, और डिटरमाइन, डिटरमाइन का मीन्स होता है निर्धारित करना, ये कहीं ना कहीं डिटर्मिनेशन से है डिटरमाइन। और अगर इसमें राइट ऑप्शन की बात करें डायग्नोज, यानी आप लोग जाते हो अगर कोई आपकी बीमारी है तो आप लोग डायग्नोसिस यानी डायग्नोज कराते हैं, तो गाइस उसका मीन्स होता है डायग्नोज। तो यहाँ पर अगर राइट ऑप्शन की बात करें तो सी नंबर हमारा ऑप्शन राइट हो जाएगा। और डिटेक्ट का मीन्स होता है पता लगाना, लेकिन यहाँ पर हमारा पूछ रहा था कि डिजीज़ के नेचर के बारे में डिटरमाइन करना यानी छानबीन करना या फिर उसका पता लगाना, तो गाइस इसे हम लोग बोलते हैं डायग्नोज।
चलिए नेक्स्ट OWS दे रखा है belief that God is in everything and that everything is God, यानी ऐसा विश्वास करना कि हर चीज़ में गॉड है और हर चीज़ क्या है, गॉड है, यानी एवरीथिंग इज गॉड, यानी हर चीज़, हर एक चीज़ क्या है, गॉड है और हर चीज़ में गॉड है गाइज। ऐसे इस विश्वास को गाइज हम लोग क्या बोलते हैं? तो अगर इसमें राइट ऑप्शन की बात करें तो इसमें हमारा बी नंबर ऑप्शन आपको दिख रहा होगा पैंथियाज्म। पैंथिज्म का मतलब होता है जो कह सकते हैं देव पूजा, यानी जो हर चीज़ में देव को माने, भगवान को माने गाइस, उसे हम लोग बोलते हैं पैंथिज्म। और गाइस आप लोग पैन रूट वर्ड का मीन जानते होंगे, पैन का मीन्स हमारा आल से होता है, यानी सभी से, तो यानी जो हर चीज़ में गॉड को माने गाइस उसे हम लोग बोलते हैं पैंथिज्म। तो आप लोग याद रखिएगा। चलिए हमारा नेक्स्ट OWS दे रखा है 12 नंबर पर, जो कि ये that which can not be called back, यानी जिसे वापस ना बुलाया जा सके गाइस, उसे हम लोग क्या बोलते हैं? तो गाइज अगर इसमें राइट ऑप्शन की बात करें, इररिस्पॉन्सिबल ये हमारा होता है गैर जिम्मेदार, तो ये राइट हमारा होगा नहीं। और बी नंबर ऑप्शन की बात करें इरिवोकेबल, इरिवोकेबल का मीन्स होता है जो चीज़ स्थिर होती है, यानी जो चीज़ हमेशा एक सी बनी रहे। और गाइज यही हमारा वन वर्ड था, यानी जो चीज़ कभी वापस ना आ सके गाइज उसे हम लोग बोलते हैं इरिवोकेबल, यानी जो चीज़ हमेशा एक स्थिर बनी रहे। तो यही हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा। और अगर इसमें थर्ड नंबर ऑप्शन की बात करें इररिडीमेबल, यानी इसका मीन्स होता है अपूर्णीय, तो ये हमारा राइट ऑप्शन नहीं होगा। और इनकैलकुलेबल का मीन्स होता है, यानी ये कैलकुलेट से निकला है तो इनकैलकुलेबल का मीन्स हो जाएगा, यानी जो बेहिसाब होता है गाइज वही हमारा होता है इनकैलकुलेबल, तो ये हमारा राइट ऑप्शन नहीं होगा, हमारा बी नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट OWS दे रखा है an abandoned child of unknown parents who is found by somebody, यानी एक त्यागा हुआ बच्चा, अबेंडेंड का मतलब होता है त्यागा हुआ बच्चा, अननोन बच्चा जो किसी के द्वारा या फिर किसी के द्वारा किसी के पेरेंट्स के द्वारा पाया जाता है, उसे मिल जाता है गाइज, उसे हम लोग क्या बोलते हैं? तो गाइज उसे हम लोग बोलते हैं, यहाँ पर बहुत से लोग हैं जो यहाँ पर आपका डी नंबर ऑप्शन लगाए आएंगे ऑर्फन। ऑर्फन का मीन्स होता है अनाथ बच्चा, लेकिन जो कोई अननोन बच्चा होता है किसी के द्वारा त्याग दिया जाता है और कोई दूसरा पेरेंट्स उसको आ, पा जाता है, उसको मिल जाता है, तो गाइज उसे हम लोग बोलते हैं फाउंडलिंग, यानी जो त्यागा हुआ बच्चा होता है, व्यक्त शिशु होता है गाइस, उसे हम लोग बोलते हैं फाउंडलिंग। तो यही हमारा यहाँ पर राइट ऑप्शन है। और अगर बात करें सिबलिंग्स, सिबलिंग्स वर्ड आपका इंपॉर्टेंट है। सिबलिंग्स का मीन्स होता है जो एक ही माँ की संतानें होती हैं गाइस, उसे हम लोग बोलते हैं सिबलिंग्स। तो आप लोग याद रखिएगा सिबलिंग्स का मीन्स क्या होता है, एक ही माँ की संतानें। और अर्चिन, ये भी वर्ड आपका इंपॉर्टेंट है। अर्चिन का मीन्स होता है जो नटखट लड़का होता है, यानी जो नॉटी बॉय होता है गाइस, उसे हम लोग बोलते हैं अर्चिन। तो यहाँ पर हमारा जो राइट ऑप्शन होगा वो ए नंबर ऑप्शन हो जाएगा, यानी फाउंडलिंग। तो इस प्रकार हमारे जितने भी वन वर्ड थे वो हो गए हैं। तो आप लोग बताइएगा कमेंट करके कि आपको वन वर्ड कैसे लगे, और आप लोग कमेंट करके बताइएगा आपने आपके जो ये वन वर्ड हैं कितने इसमें राइट लिख लें। और आप हमें टेलीग्राम पे फॉलो करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा, आप लोग वहाँ पर हमें फॉलो कर सकते हैं, हमने इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। तो चलिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। और हाँ, अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना और शेयर भी कर देना और दोस्तों में दोस्तों में शेयर कर देना और कमेंट भी कर देना। चलिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।